Hello CA members, let's analyze today the history of DISA passing percentage. बहुत सारे लोगों का मेरे पास सवाल आता है कि सर ये बता दीजिए कि डीसा में कितने लोग पास होते हैं। तो आज मैं आपके सामने 10 सालों का इतिहास लेकर आया हूं कि कितने लोग डीसा पास करते हैं। तो अब आप खुद देखकर समझ जाएंगे कि इसका एक एग्जैक्ट कोई परसेंटेज नहीं है, बट ये वेरी करते रहता है क्योंकि ये वॉलेटाइल है, कभी कम पास होते हैं कभी ज़्यादा पास होते हैं। तो हम सबसे पहले एनालाइज करना चालू करते हैं। तो लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो चार्ट आपको दिख रहा है ये है अटेम्प्ट्स लिखे हुए हैं कि कब कौन कौन से अटेम्प्ट में कौन कौन से कोर्स का कौन कौन से Passing Percentage है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि पहले जो 2013 से 2016 तक डीसा 1.0 चला करता था। तो वो ये जो चार्ट है, ये जो डीसा का पास परसेंटेज चार्ट है, वो इसमें ये लेफ्ट साइड पे ये जो डिनोट कर रहा है ये ईसा 1.0 का चार्ट है। उसके बाद हम देखते हैं कि 2014, ये यहाँ पे 14 से 16 ये ओवरलैप कर रहा है क्योंकि 1.0 भी साथ में चल रहा था और 2.0 भी साथ में चल रहा था। लोग जब स्विच कर रहे थे, कई लोग 2.0 दे रहे थे, कई लोग 1.0 दे रहे थे। तो ये वो समय था, उस समय इस तरीके से ये Passing Percentage था। तो ये जो सेंटर पार्ट है यहाँ पे ये disa 2.0 का Passing Percentage है। तो ये पूरा यहाँ तक आएगा, 2.0 जो है वो यहाँ से लेकर यहाँ चालू हो रहा है, इस इस पॉइंट से लेकर इस पॉइंट तक पूरा 2.0 चल रहा है। और उसके बाद हम देख रहे हैं कि 3.0 चालू हो गया है। तो 3.0 यहाँ पे 21 22 से चालू हुआ है और ये दो ये ओवरलैप कर रहा है, 2.0 और 3.0 अभी आज की डेट पे ओवरलैप कर रहे हैं। कई लोग 2.0 दे रहे हैं पुराने मेंबर्स जो हैं, और जो नए मेंबर्स जो एनरोल हो रहे हैं 2020 के बाद से, तो उन लोगों के लिए 3.0 ऑप्शन चल रहा है। तो ये इस तरीके का एक सिनेरियो है कि आप देख सकते हैं किस लेवल पे यहाँ पे Passing Percentage आ रहे हैं। अब हम अगर देखें कि मैंने अब क्या किया है, इसमें कोशिश करिए कि एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करने की, तो इसके बीच से एक ट्रेंड लाइन मैंने ड्रॉ किया। तो मैं ये एक एक जो एक जनरल प्रिजम्पशन जिससे बन रहा है वो ये है कि जो पहले का Passing Percentage था वो थोड़ा कम रहता था। तो हम देख सकते हैं कि पहले यहाँ पे 100 लोगों में खाली 20 लोग पास हो रहे थे, पर आज की डेट में ये जो ट्रेंड है वो इंक्रीज हो गया है। तो आज की डेट में जो एवरेज परसेंटेज है वो 30 प्लस हो गया है। तो एवरेज 30 के लाइन पे आज की डेट पे डीसा क्वालिफाई हो रहे हैं। अब हम देख लेते हैं कि अभी रिसेंटली जो अटेम्प्ट्स हुए हैं 3.0 और 2.0 में, तो उसके कंपैरिजन में जो 2.0 का रिजल्ट रहा है वो ज़्यादा बेटर रहा है। तो ये जो दो फिगर्स आपको दिख रहे हैं, ये जो रिजल्ट आया है ये 2.0 का है, और ये जो दो फिगर है, ये जो ट्रेंड लाइन पे आप देख सकते हैं जिस तरीके से ये जो लाइन की बनी हुई है, यहाँ पे ये जो रिजल्ट है ये है 3.0 का। तो 3.0 में रिजल्ट कम रहा है। अब ये भी हो सकता है कि यहाँ पे जो लास्ट लास्ट अटेम्प्ट्स है तो लोग ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं और इसको क्लियर करने की कोशिश कर रहे हैं, पुराने मेंबर्स आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि लोग भी जो है वो ज़्यादा दे रहे हैं 2.2 अटैम्प्ट, तो बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन यहाँ पे हो रही है, इसीलिए ये Passing Percentage जो है वो बढ़ा हुआ आ रहा है। और 3.0 अभी नया नया आया है, ज़्यादा मटीरियल अभी अवेलेबल नहीं है मार्केट में, तो इसीलिए यहाँ पे आपके लिए हम लेकर आए हैं वीडियो लेक्चर्स। तो अगर आप वीडियो लेक्चर्स की मदद से प्रिपरेशन करेंगे तो आप इन जो परसेंटेज है, पासिंग परसेंटेज है, उसके अंदर आ सकते हैं। तो ये यहाँ पे प्रोबेबिलिटी जो आपकी है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी और यहाँ पे आप आराम से इसको क्लियर कर पाएंगे। तो किस तरीके का कोर्स लाए हैं हम? 2.0 के लिए कोर्स है जिसमें कि आपको 37 आवर्स के वीडियो लेक्चर्स रहेंगे, वो आपको स्टडी करने हैं जिससे कि आपके कंप्लीट 100% सारे मॉड्यूल्स कवर हो जाएंगे। प्लस साथ में हम आपको ProKhata.com पे module wise question answer provide कर रहे हैं जिसमें कि अलग अलग लेवल है, लेवल 1, लेवल 2, तो एडवांस क्वेश्चंस भी आपको कुछ सॉल्व करने के लिए मिलेंगे। फिर एग्जाम के पहले हम मॉक टेस्ट भी कंडक्ट कराते हैं। तो इस तरीके से बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम इनिशिएटिव ले रहे हैं डीसा मेंबर्स को क्वालिफाई करवाने के लिए। हम यहाँ पे यूट्यूब चैनल्स पे भी काफ़ी सारे वीडियोज़ हैं जो आप गो थ्रू कर सकते हैं मेरे चैनल पे, जिसकी मदद से आपको काफ़ी कुछ आइडिया मिल जाएगा। और इसी तरीके से अब आप चूज़ कर सकते हैं कि अगर आपको 2.0 में ही एग्ज़ाम देना है कि 3.0 पे जाना है। तो अभी तो मैं यहाँ पे ये इस सवाल का जवाब इस तरीके से देना चाहूँगा कि जो 2.0 में ऑलरेडी हैं उनके लिए ये लास्ट अटैम्प्ट है December 2022। तो ये December 2022 पे आप कोशिश करिए कि आप इसी अटैम्प्ट पे इसको क्लियर कर लें, क्योंकि अभी पासिंग परसेंटेज भी ज़्यादा है और आप इसको आराम से क्लियर कर सकते हैं। फिर जब ये 3.0 चालू हो जाएगा, मतलब 3.0 तो ऑलरेडी चालू हो चुका है, बट आगे आपको 3.0 में ही स्विच करना पड़ जाएगा। तो जब स्विच करना पड़ेगा तो हो सकता है कि पासिंग परसेंटेज और कम आए और उसके अकॉर्डिंगली आपको थोड़ा ज़्यादा प्रिपरेशन करना पड़ेगा। तो आपके पास दोनों ही ऑप्शन है। अगर आपके पास अभी समय है तो आप, मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आप अभी इसको 2.0 ऑप्ट करिए, वीडियो लेक्चर्स लीजिए, प्रैक्टिस करिए क्वेश्चंस और इसको इसी बार क्लियर करिए। Thank you so much.